नमस्कार, मैं अंजना और आप देख रहे हैं द khabardar news. आइए शुरुआत करते हैं मध्य प्रदेश की कुछ बड़ी खबरों से। छाती में घुसी आंतें ठीक करके बचाई मासूम की जान। चार महीने के बच्चे के इंदौर में हुई लेजर सर्जरी। जानिए पूरा मामला। इंदौर में लेजर सर्जरी के जरिए छाती में घुसी हुई आंतें ठीक कर जान बचाई गई है। मंदसौर के रहने वाले दंपति जब अपने चार माह के मासूम को लेकर इंदौर आए थे, तब बच्चा ना तो ठीक से सांस ले पाता था और ना ही दूध पीता था। उसका वजन भी सामान्य से बहुत था। मंदसौर सहित कई शहरों के अस्पतालों के चक्कर लगाने के बावजूद बच्चे की हालत में सुधार नहीं था। डॉक्टर उसका सामान्य सर्दी खांसी का इलाज कर रहे थे। इंदौर के प्राइवेट अस्पताल में दिखाया। यहां पता चला कि छाती की मेम्ब्रेन यानी डायाफ्राम पूरी तरह विकसित नहीं होने के कारण पेट की आंतें छाती में घुस गई हैं। डॉक्टरों ने लेजर सर्जरी कर उसे नया जीवन दिया। इंदौर की बस ने गुजरात में बस को मारी टक्कर, मां और उसके दो बच्चों समेत चार की मौत, उन्नीस घायल। इंदौर के अहमदाबाद जा रही बस ने यात्रियों से भरी खड़ी बस को टक्कर मार दी। इससे खड़ी बस में बैठे चार यात्रियों की मौत हो गई। मृतकों में मां, उसके दो बच्चे और क्लीनर शामिल हैं। मृतक महिला का ढाई साल का बेटा और एक युवक गंभीर घायल है। बड़ोदरा के निजी अस्पताल में उनका इलाज चल रहा है। उन्नीस यात्रियों को मामूली चोटें आई हैं। भीम आर्मी आजाद समाज पार्टी अध्यक्षों का बीजेपी को समर्थन। पार्टी उपाध्यक्ष का आरोप, इन्होंने समाज को बेचा। दिग्विजय ने लिखा, भाजपा के चंगुल में नहीं फंसे। पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह ने मंगलवार सुबह वीडियो एक्स हैंडल पर शेयर किया है। उन्होंने लिखा, भाजपा एससी एसटी के हित में काम करने के बजाय केवल चुनाव में एससी एसटी के वोट काटने के लिए अपनी काली कमाई के पैसों से नौजवानों को खरीद कर कांग्रेस को हराने के लिए बीजेपी उम्मीदवार खड़े करती है। चाहे बीएसपी हो, चाहे भीम आर्मी, चाहे जेएवाईएस, चाहे जीजीपी के नाम से, इन संगठनों को बीजेपी के चंगुल में नहीं फंसना चाहिए। जिसकी सरकार बने उन्हें अपना एजेंडा देना चाहिए। एससी एसटी के हितों के लिए लड़ाई लड़ना चाहिए। हम कांग्रेस जन उनका साथ देंगे। चौराहों से अवैध अतिक्रमण हटाएगा निगम। भोपाल की ट्रैफिक व्यवस्था देखने निकले कलेक्टर। सौंदर्यीकरण लेफ्ट टर्न पर फोकस। कलेक्टर सिंह ने कहा कि इन चौराहों पर आए दिन ट्रैफिक जाम की स्थिति बनती है। इसके चलते कई बार हादसे भी होते हैं। इन्हीं समस्याओं से निजात पाने के लिए चौराहों का चौड़ीकरण किया जाएगा। ट्रैफिक को सुव्यवस्थित करने एवं जाम की समस्या से निजात पाने के लिए यह आवश्यक है। साथ ही इन चौराहों का सौंदर्यीकरण भी होगा। कलेक्टर ने चौराहों के चौड़ीकरण में डिवाइडर एवं फ्री टर्न को सुव्यवस्थित बनाने को भी कहा, जिससे ट्रैफिक का मूवमेंट व्यवस्थित रहे और जाम जैसी स्थिति ना बने।
ग्वालियर में महिला की हत्या, पत्नी की छाती पर बैठकर पति ने दबाया गला, मालनपुर से गिरफ्तार। ग्वालियर में एक युवक ने पत्नी की गला दबाकर हत्या कर दी। पति की किसी अन्य युवती से दोस्ती है, जिसका वह विरोध कर रही थी। सोमवार रात झगड़ा हुआ तो पति पत्नी की छाती पर बैठा और उसका गला घोट दिया। इसी समय मृतका की बहन वहां पहुंच गई, जिस पर आरोपी वहां से भाग गया। गंभीर हालत में महिला को हॉस्पिटल पहुंचाया गया, जहां उसने मंगलवार सुबह दम तोड़ दिया। घटना हजीरा में चौड़े के हनुमान इलाके की है। हत्या का पता चलते ही पुलिस सक्रिय हुई। पुलिस ने तत्काल हत्या का मामला दर्ज कर मालनपुर भिंड से आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। कबाड़ के दुकान में लगी आग, वीडियो समय रहते पाया काबू, नहीं तो आसपास की दुकानें भी चपेट में आ जाती। गोहलपुर थाने के सामने देर रात आग लग गई। आग एक कबाड़ी की दुकान में लगी। दुकान में रखा हजारों रुपए का कबाड़ का माल जल गया। स्थानीय लोगों ने गोहलपुर थाना पुलिस को आग लगने की सूचना दी। इसके बाद पुलिस फायर ब्रिगेड सहित मौके पर पहुंची। कड़ी मशक्कत के बाद दमकल वाहन ने आग पर काबू पाया। बताया जा रहा है कि अगर समय रहते दमकल विभाग आग पर काबू नहीं पाता तो आग और भी कई दुकानों में फैल सकती थी। अजय सिंह बोले, कांग्रेस को विंध्य से मिलेगी सबसे ज्यादा सीटें। पूर्व नेता ने कहा, इलेक्शन में प्रशासन और चुनाव आयोग का नहीं मिला सपोर्ट। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के मतदान के बाद अब बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही दलों के नेता सीटों के गुणा भाग में लगे हुए हैं। उम्मीदवारों के जीतने को लेकर दोनों ही दलों के अपने अपने दावे हैं। 2018 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को विंध्य इलाके में सीटों का सबसे ज्यादा नुकसान हुआ था। कांग्रेस के सीनियर लीडर और पूर्व नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह राहुल ने दावा किया है कि इस बार के इलेक्शन में कांग्रेस को सबसे ज्यादा बढ़त विंध्य क्षेत्र से ही मिलेगी। कैद में थमी धड़कने, जेल में विचाराधीन कैदी की मौत, रेप के मामले में हुआ था गिरफ्तार। जानकारी के मुताबिक नागौद उप जेल में न्यायिक अभिरक्षा में बंद विचाराधीन बंदी शिवकुमार रावत, पिता मुरलीधर रावत, उम्र 30 वर्षीय, निवासी ग्राम ककरहिया, फतेहपुर, जिला बाराबंकी, उत्तर प्रदेश की मंगलवार को मौत हो गई। उसका हार्ट फेल हो गया। सुबह लगभग 7 बजे उसकी तबीयत बिगड़ी थी, जिसके बाद उसे आनन फानन में नागौद सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र ले जाया गया। डॉक्टरों ने जांच के बाद उसे मृत घोषित कर दिया। शहडोल में बच्चे को अगरबत्ती से इक्यावन जगह दागा, सांस लेने में तकलीफ और पेट फूलने की समस्या थी, हालत गंभीर। शहडोल में निमोनिया से पीड़ित डेढ़ महीने के एक बच्चे को अगरबत्ती से इक्यावन जगह जला दिया गया। बच्चे को सांस लेने में दिक्कत हो रही थी, उसका पेट भी फूल गया था। परिजन ने इलाज के लिए एक हकीम को बुलाया तो उसने पेट, सिर, माथे और पैर और कंधे पर दाग दिया। बच्चे की हालत बिगड़ी तो परिजन इलाज के लिए जिला अस्पताल ले गए। उसकी हालत गंभीर देखकर डॉक्टरों ने मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया। बच्चा एसएनयू में भर्ती है, उसकी हालत गंभीर बनी हुई है। मामला बाल अधिकार संरक्षण आयोग पहुंच गया है।
कमलनाथ की जीत हार पर 10 लाख की शर्त, पीसीसी चीफ हारे तो 10 लाख देंगे बिजली कंपनी के ठेकेदार, बंटी हारे तो 1 लाख मिलेंगे। मध्य प्रदेश में छिंदवाड़ा विधानसभा सीट से कांग्रेस प्रत्याशी कमलनाथ और भाजपा प्रत्याशी विवेक बंटी साहू की हार जीत पर 10 लाख रुपए की शर्त लगाई गई है। यह शर्त 18 नवंबर को कांग्रेस से जुड़े ठेकेदार और उनके दोस्त के बीच लेटर पैड पर राजस्व टिकट के साथ लगी है। बिजली कंपनी के ठेकेदार प्रकाश साहू के लेटर पैड पर लिखा है कि अगर कमलनाथ हारते हैं तो वे 10 लाख रुपए राम मोहन साहू को देंगे। अगर विवेक बंटी साहू हारते हैं तो राम मोहन साहू उन्हें 1 लाख रुपए देंगे। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं कुछ ऐसे ही बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.